Hello everyone, आज डेट है 3rd of January 2023 और देहिंदू न्यूज अनलिसिस में आपका स्वागत है। स्वीडियो में हम देहिंदू की इंपोर्टेंट न्यूज को एक्जाम के पॉइंट अफ्यू से डिस्क्स करेंगी। तो चलो start करते हैं, वीडियो को start करेंगे एक geographical map question के साथ में और आज आपका question ये है कि उस्वान सागर लेग को आपको map में view करना है, फिर इससे related हर important facts को and information को comment box में type करना है। कल हमने आपसे question पूछाता साबरमती रिवर को ले कर गए, तो साबरमती रिवर हमारे इंडिया में जो west flowing river है उनमें से एक है, साबरमती रिवर का origin राजस्तान स्टेट में अरावली हिल्स से होता है, उसके बाद में गुजरात स्टेट में flow करती हुई, लास्ट में गल्फ साबरमती रिवर अपने pollution की वज़े से काफी ज़्यादा news में बनी रहती है, पर जेन टाइम में अगर हम discuss करें तो इसमें pollution लिवल जो है, वो काफी ज़्यादा increase हो गया है, साथ ही साथ में, अभी कुछ टाइम पहले ही हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने एमद देहिंदू को अगर हम discuss करें, तो first important news है देहिंदू की front page पर, और 2016 में जो demonetization procedure हुआ था, उसके बारे में आप सभी को पता हुगा, उसी को लेकर के सुप्रीम कोर्ट में discussion चल रहा था, और सुप्रीम कोर्ट में constitution bench जो है, five judges की constitution bench जो है, वो इस article को discuss कर रही थी, इसमें four one majority से इसका result आया है, four judges ने ये माना है कि जो demonetization procedure हुआ था, उसमें जो central government है, उन्होंने कोई भी loophole नहीं है, उन्होंने एक proper जो procedure होता है, उसको follow किया था, लेकिन one judges, जो in five judges में से, soul women justice और बीवी नागर्थना, उन्होंने ये माना है कि RBI act जो है, उसके कुछ section का यहाँ पर violation देखने को मिला है, इस demonetization procedure में, बीवी नागर्थना का ये मानना है, कि देखो demonetization का जो procedure है, उसको RBI, मतलब जो central bank है, वो अपनी तरब से initiate करता, okay, मतलब procedure तो ये बोलता है, RBI act का, जो section 26 है, उसका जो subsection 2 है, वो ये बात बोलता है, कि central bank जो है, वो demonetization procedure को start करता, लेकिन हमने यहाँ पर देखा, कि हमारे prime minister ने announce किया, कि जो 500 के और जो 1000 की जो note है, उनका demonetization, उनकी जो value है, उसको एक तरीके से neglect कर दिया गया, और आपको change करवाने पड़ेंगे, अग ऐसा announcement हमारे prime minister ने किया, तो ये जो section है, वो बोलता है, कि central bank यहाँ पर start करता, लेकिन दूसरे यहाँ पर एक case A भी दिया गया है, कि जो हमारी central government जो है, अगर वो इसको start करती है, तो उनको central bank से क्या लेना पड़ेगा, पहले एक तरीके से opinion जो है, central bank का, जो central board है, उसका opinion ल तो सहमती जो है, कि आम आपके साथ में है, आप जो भी initiative कर रहे हैं, उसमें हम आपको support करते हूं, दे ना दे, तो इस तरीके के issue में, जो central government है, वो एक ordinance की थ्रू जो है, वो demonetization procedure को एक तरीके से start कर सकता था, तो इस तरीके का procedure देखने को यहाँ पर मिला नहीं, और central government है य RBI Act जो है, वो उसका section 46 जो है, उसका violation यहाँ पर देखने को मिला है, तो आप यह वता दोगे कि RBI जो है, उसको कौन से act के under established किया गया था, यह आप comment box में बताओगी, next important article है, तो यहाँ पर जम्मेंट कस्मीर वाला जो region है, वहाँ पर terrorism activities जो है, वो regular देखने को मिल रही है, अभी भी कुछ वहाँ आर्मी है, उन्होंने कुछ terrorist को वहाँ पर मार गिराए है, देखो इसी तरीके का issue है, कि वहाँ की जो population है, उसमें जो एक establishment को लेकर के जो एक issue है, वो basic region बना हुआ है, देखो जब तक terrorism activities वहाँ पर counter में नहीं आएगी, वहाँ की जो population है, जिसको एक free area provide करने के लिए, हमारी जो government है, उन्होंने बहुत सारे initiate वहाँ पर launch किये है, लेकिन उन सभी का result जब भी एक तरीके से ground level पर implement हो पाएगा, तब इस तरीके की activity जो है, वहाँ पर neglect रहेंगी, जैसे कि हमारे इंडिया की other state है, वहाँ पर easily population जो है, वो आराम से रहते हैं, लो जो atmosphere create होगा, तभी जाकर के वो सारी population की वन में जो belief है, वो सब कुछ जो है, वो generate हो पाएगा time के साथ में, और ये basic activities है, जम्मो एंड कस्मीर का जो issue अगर solve करना है, तो इसमें एक basic, basic जो point है, वो ये है, कि वहाँ की population में एक belief create हो, कि Indian government जो है, वो आपके support के लिए, आपक profit के लिए, आपके benefit के लिए, जो है, वो काम कर रही है, और यहाँ पर जो army की availability है, वो आपके security के लिए, availability, मतलब यहाँ पर जो army है, वो इसी point के लिए मौजूद है, next important article है, editorial page पर, और यहाँ पर हम discuss करेंगे, देखो हमारे जो union home minister है, उन्होंने BSF के साथ में discussion किया, border security force के साथ में, कि, जो हमारा budget है, उसमें हमने announce किया था, vibrant village program, मतलब, जो हमारे border areas में, जो भी villages है, वहाँ पर basic, जो भी points है, basic foundation, किसी भी people को रहने के लिए, जो basic चीज़े चाहिए, education होना चाहिए, health sector की availability हो, और भी basic चीज़े जो है, वो foundational चीज़े यहाँ पर provide करने की कोसिस की जाएगी, तो जो border village है, वहाँ पर development और communication के promotion के लिए काम किया जाएगा, और यहाँ पर हमारे union home minister ने इस बात के पर focus भी किया, कि हवारे border areas जो है, अगर वहाँ पर हम basic foundation establish करते हैं, और एक important point उन्होंने बोला, कि patriotism अगर वहाँ के villagers में availability है, तो बहुत सारे जो हमारे conflict border areas में देखने क मिलते हैं, वो काफी कम हो जाएंगे, लेकिन एक important बात, कि यह जो statement है, यह परूफ करता है, कि जो भी international conflict border areas में देखने को मिलता है, मतलब border areas में जो villages हैं, उनकी वज़े से हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, जो भी issues होते हैं, international conflict होते हैं border areas बर, उनमें border villages पे जो रहने वारे लोग हैं, उनका एक तरीके से contribution आप नहीं मान सकते हो, कि उनकी वज़े से problem create हो ली है, हाँ, basic जो चीज़े हैं, वो उनके लिए availability होनी चाहिए, तो focus किया जा रहा है, कि वहाँ पर वो सारी चीज़े available हो, जैसे कि communication के लिए वहाँ पर available हो, साती सात में आपर focus किया जा रहा कि जो भी all facilities है, वो यहाँ पर announce की जाएं, वो यहाँ पर implement की जाएं, साती सात में बोला गया कि अभी से पहले, जो scheme है, जो भी point है, उन सभी को इसमें merge किया जाएगा, मतलब पहले से जो scheme चल लिए ना border area के upgradation के लिए, वो इसमें merge की जाएंगी, तो कुछ clarification यहाँ पर clarification नहीं है कि हमारे इंडिया का जो complete border area जैसे कि पाकिस्तान के साथ में, बंगलादेश के साथ में, चाइना के साथ में, नेपाल, भूटान, इनके साथ में जो हमारी border area लगते हैं, क्या सभी जगर जो villages हैं, उनको बनाए जाएंगे, या फिर कुछ टाइम पहले इस तरीके क अब इस statement देखने को मिला था, कि चाइना के साथ में, जो हमारी border मिलती है, नर्दन पार्ट में, उस पार्ट में हम जो है, वो artificial तरीके से villages वहाँ पर develop के जाएंगे, ताकि tourism sector को promote किया जाए, और चाइना जो है, वो भी same strategy के according, border areas पर villages को develop कर रहा है, ताकि connectivity बनी रह सके, और connectivity अगर बनी रहेगी, तो border area पर कोई issue class create होता है, तो army की availability अच्छे से हो पाएगी, तो यहाँ पर इस point को लेकर के clarification नहीं है, कि villages जो है, वो सभी area में develop किया जाएंगे, या फिर चाइना के साथ में जो border है, वहाँ पर develop किया जाएंगे, और अभी present time में, जो scheme चल रही है, उ और किन किन area पर जो है, वो focus किया जाएगा, तो यह कुछ basic issue है, जिसको लेकर के clarification जो है, होना चाहिए, present time में border area development plan, ministry of home affairs का जो है, वो border region में जो development है, इसके लिए focus करता है, तो अभी यह clear नहीं है, कि present time में जो scheme चल रही है न, border area development plan, इस से किस तरीके से अलाग है, vibrant village program, मतलब क्या क्या difference रेखने को मिलेगा, तो यहाँ पर focus कि करना है, कि देखो जो हमारे villagers हैं, ऐसे लोग, जो border areas के पास में villages में रहते हैं, वहाँ पर एक belief create होना चाहिए, उन लोगों को जैसे इस तरीके का statement है, यह statement जो है न, वो एक तरीके से distance create करते हैं, और हमें क्या करना है, coordination and cooperation को increase करना है, तो जो भी हमारे वहाँ की population है, उनमें एक belief create होना चाहिए, कि government जो है, वो, उनका main target है, वहाँ की people है, उनकी upgradation के लिए, और साथ ही साथ में, जो यह है कि वहाँ पर availability होंगी, basic चीजों की, तो उसकी वज़े से जो border area है, वो भी easily secure रह पाएंगे, तो main target focus कर करना है, वहाँ की population को upgradation के लिए, जिसकी वज़े से जो border areas है, वो easily secure रह पाएंगे, next important article है, तो यहाँ पर जो writer है, उन्होंने एक important बात को लिए है, इस article का अगर हम एक summary discuss करें, तो इन्होंने एक story के थिरूए कहनी को start किया है, कि एक लोग की student, जिन्होंने पहले अपना graduation क करना चाती है, लेकिन उनको लगता है, कि उनकी education सायथ इस level पर complete नहीं हो पाई, कि वो अपनी practice start कर पाई, तो इससे पहले जो है, वो अपनी master degree complete करना चाती है, तो writer ने यहाँ पर एक book का वो देते हुए, कि बहुत साल पहले 1976 में Ronald Dore जो है, उन्होंने अपनी book publish की थी, और उन्होंने अलग-अलग country जो है, उसके बारे में focus करते हुए बात रखी थी, कि बहुत सारे countries है, जहाँ पर degree के उपर focus किया जाता है, तो degree के उपर बहुत ज़्यादा focus किया जाता है, जो किया जा रहा है, उसमें quality के उपर focus ना करते हुए, maximum degrees जो है, वो लोगों के पास में होनी चाहिए, इसके बारे में focus किया जा रहा है, तो यहाँ पर उन्होंने देखो, covid के बाद में कुछ point, plus point भी रखे हैं, कि जैसे कि covid के बाद में online education जो है, वो काफी ज़्यादा increase हो गई है, तो बहुत सारे degree करना भी थोड़ा easy हो गया है, घर बैट कर भी आप university attend कर सकते ह हो, अपनी degrees के लिए जो है, वो apply कर सकते हो, तो यह सारा procedure है, कि learning procedure जो है, वो काफी ज़्यादा open हुआ है, लेकिन हमें focus करना है quality के उपर, जो भी हमारे academics हैं, जो भी हमारे institute हैं, जो भी हमारी universities हैं, उसमें जो भी courses हैं, उसमें हमें focus करना है quality के उपर, private universities, जो एक तरीके से money making procedure के according हमें courses जो है वो नहीं बनाने है जो भी course हो इसमें quality maintain हो और result जो है वो 100% satisfaction expense में देखने को मिले तब ही जो degree लेने का जो basic एक point है वो कारगर हो पाएगा next important article है तो यहां पर जो writer है उन्होंने India की जो prison है उसकी condition के बारे में बात की है और writer ने यहां पर basic बनाया है कि constitution day वाले दिन हमारे जो president है उन्होंने important focus किया था कि उन्होंने अपनी जो life चरनी है उसके बारे में उन्होंने बताया उन्होंने बताया कि जो वे prison area है उन्होंने काफी ज़्यदा visit की है और prison area में उन्होंने देखा कि बहुत सारे लोग तो ऐसे cases में बंद है जो बहुती minor है जिनमें कोई crime ही नहीं है और उनके basis पर बहुत लंबे-लंबे सालों से जो है वो prison में बनता है इसलिए हम देखते हैं कि हमारी जो prison area है इंडिया का वो overburden है मतलब जितनी capacity उसे ज्यादा लोग जो है वो किसमे है prison में है maximum लोग under trial है तो इसका basic region उन्होंने ये बताया कि हमें focus करना है उससारे लोग ऐसे हैं जिनके उपर कुछ charges लगे हैं कि आपको इतना money जमा करवाना है तो आपको bill मिल जाएगी उनके पास वो भी availability नहीं है उनकी जो family background है वो काफी poverty level में है तो वो इस तरीके का money जो है उमर्ज करवा नहीं सकते हैं उनको jail में रहना पड़ता है अब यहाँ पर उन्होंने example लिया है कि देली में एक jail का formation किया जा रहा है जिसको अलग अलग level पर नॉर्मल जो criminal है उनको अलग रखा जाएगा और जो high level criminal है उनको अलग रखा जाएगा वो हमें नई develop करने की जड़रत नहीं है हमारे पास जो है वो enough है बस हमें focus करना है उनके changes के लिए कि जो basic issues हैं उनको हम change करें जो under trial है उनका procedure जल्दी से निपटे साथे साथ में वो लोग जो काफी लंबे time से बंद है minor crime के लिए उनको लेकर के एक तरीके से उनकी छोड़ने का अगर procedure start किया जाए उनको लेकर के जो भी rules and regulation है उनको और ज़्यादा mild बनाया जाए तो जो एक problem है वो काफी ज़्यादा solve हो जाएगी एक उन्होंने focus किया है कि हमारे इंडिया में अभी भी जो jail है उनको govern किया जाता है 1894 का जो prison act है उसके undone और ये colonial era का prison act है जिस time में caste system के उपर focus किया जाता था कि prison में लोग अगर आ रहे हैं तो उनके उपर caste discrimination वहाँ पर बिलिए उनको face करना पड़ता था तो अभी जो है वो हमें इसको change करना चाहिए और prison time में इंडिया की जो circumstances है उसके according prison act हमें establish करना चाहिए तो हमें focus करना है कि इसके उपर जो prison time में जो हमारी prison है उनके changes के लिए जो prisoners है उनके किस तरीके से उनने issue को जो word burden, overcrowded prison है उनको हम solve कर सकते है next important article है text page पर और यहाँ पर जो article है coronavirus का एक नया variant XBB 1.5 यह सब variant है Omicron का और इसका first case इंडिया में गुजरात में 31st December को detected हो गया है तो यहाँ पर यह XBB variant जो है वो एक recombinant है मतलब जिसका मतलब यह है कि its genome is the product of the genome और two different strains spiced together मतलब दो अलग अलग variant जो है आप इस तरीके से समझे same person जो है वो एक ही time में अगर दो strain से effect हो जाता है तो इस तरीके का जो recombinant है वो उसकी body में फिर generated होता है और इस तरीके का recombinant पहली बार नहीं देखने को मिला है इससे पहले भी जैसे कि XT, delta और omicron का XE, BA.1, BA.2 का XBB, BA.2, 0.1 और BA.2, 0.75 तो इनका अलग-अलग variant जो है वो पहले भी देखने को मिला है Transpillability की बोला जा रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा circulate होगा लेकिन जो effect है वो कम देखने को मिलेगा इंडिया की अगर हम बात करें तो क्या इंडिया में effect करेगा बिल्कुल करेगा effect लेकिन इंडिया में जो immunity power है वो काफ़ ज़्यादा increase हो गई है vaccination की थ्रू और इसी की वज़े से जो hybrid immunity है इसकी वज़े से जो ज़्यादा एक fresh wave की रूप में इसका effect देखने को नहीं मिलेगा ये आपको ध्यान में रखना है next important article है देखो आसाम में delimitation exercise की बात की जारी है तो आप पहले तो यहाँ पर यह समझें कि अभी क्या हुआ है आसाम में four districts जो है उनको एक के साथ में remerge कर दिया गया जिसकी वज़े से वहाँ पर parliamentary जो seat है और parliamentary के लिए जो seat है और assembly के लिए जो constituencies है उनको लेकर के यहाँ पर election commission और पिंडिया ने बोला कि उनकी boundary जो है वो decide की जाए delimitation क्या होता है delimitation यह होता है कि कोई भी आप state मानो UT मानो वहाँ पर लोकसबा और state assembly अगर UT में state assembly है तो उनकी constituencies के लिए जो boundary है उनको redraw करने का मतलब यह मानना है कि मान लोकि state में एक करोड population है तो इस तरीके से अलग-अलग एरिया को divide किया जाए कि वहाँ पर MLA और MP जो है वो एक मतलब सभी जो seat है उसमें proper क्या हो सके एक equal जो population है उसको representation मिले यह main target है कि 10 लाक इस seat पे है तो 10-11 लाक के लगवा दूसरे seat पे हो मतलब equal representation जो है population को देखने को मिले और इसी के according जो है वो boundary को redraw किया जाता है यह main target होता है और अगर हम बात करे delimitation commission की तो क्या होता है कि every census जब conduct होता है उसके बाद में मतलब कुछ एक सालो में जो है वो delimitation commission को organize किया जाता है ताकि क्या किया जा सके जो population है उसके according representation मिल सके अगर seat कम है तो बढ़ा ही जा सके साथी साथ में focus किया जा सके कि सभी लोगों को equal representation देखने को मिले तो हमारे इंडिया में delimitation panel जो है वो तीन बार 1952, 1962, 1922 मतलब census conduct होती उसके बाद में delimitation commission लेकि 1976 में भई इसको suspend कर दिया गया क्यों कर दिया गया क्योंकि हमने माना कि population के basis पर seat अब बिहार और UP जहां population बड़े जारी बड़े जारी बड़े जारी और South के जो state है वो educated और वहाँ पर population जो है limited तो जहां पर population ज़्यादा होगी मतलब वहाँ पर ज्यादा seat बढ़ जाएंगी अब ज्यादा seat बढ़ जाएंगी तो उन state की जो value है वो central level पर increase हो जाएगी क्योंकि वहाँ पर लोकसभा की seat भी ज़्यादा होंगी लोकसभा की seat ज़्यादा होंगी तो central government तो उन्हीं state के पूर focus करेगी कि यहाँ से हमें ज़्यादा seat मिलेंगी तो इसकी वज़े से फिर इसका विरोध किया गया अब increase नहीं किये जाएंगी तो last commission 2002 में और इस time क्या हुआ 2002 में जो 2002 में ज़र delimitation commission established हुआ तो हमारा northeast वाले जो state है वहाँ पर कुछ security issues दे चार state में तो वहाँ पर delimitation commission established नहीं हो पाया था तो इसलिए अब जो है वो आसाम state में किया जा रहा है तो यहाँ पर basic issue यह है कि NRC जो है उसको लेकर कि Muslim population को कुछ state ऐसे हैं कुछ area ऐसे हैं जहाँ पर Muslim majority में है तो उनके according जो है वो भी seat यहाँ पर reserve होनी चाहिए और नहीं होनी चाहिए इसी को लेकर कि जो है issue बना हुआ है next important article है तो यहाँ पर देखो Jain community जो है वो protest कर रही है और protest करने का basic region यह है कि जो पारसना जो hill है वहाँ पर क्या देखने को मिला है कि tourism activity को increase करने के लिए कुछ changes किया जा रहा है तो जहारकन कॉर्मेंट ने decision लिया है तो यहाँ पर Jain community का इमाना है कि पारसना जो hill है वहाँ पर हमारे जो 24 तीर्थंकर हुए है मतलब जो हमारे enlighted beings हुए है उनमें से 20 जो है उनको यहाँ पर mocks मिला था उन्होंने आपर mocks attain किया था तो यह पारसना थील जो है इसमें आप क्या करोगे change करोगे अब eco-tourism को आप पढ़ाओगे तो कुछ यहाँ पर activity करोगे कुछ construction करोगे कुछ demolish करोगे तो हमारा जो एक तरीके से culture है उसको आप खराब करोगे इसलिए इनको जो है protest किया जा रहा है तो पारसना थील जो है वो आपके लिए important हो जाती है next important article है यहाँ देखिए देखो foreign page पर जो article है तो रश्या और Ukraine के बीच में जो war है वो regular बना हुआ है और यहाँ पर Ukraine ने US supplied HIMRUS zone का loan system है उसको यहाँ पर use किया है तो इसके basis पर अगर हम देखे साथ ही साथ में अगर आप बात करोगे तो China जो है उसका Taiwan वाले region पर zone का जो भी air incursion जा वो उसको और ज़्यादा उन्होंने increase कर दिया है क्योंकि अभी Taiwan में last year हमने देखा कि US के representative की यहाँ पर attendance हमें देखने को मिले जिसके वज़े से क्योंकि China claim करता है Taiwan पर कि यह हमारा है और Taiwan अपने आपको independent country के रोप में मानता है तो यह issue है कि Russia Ukraine में US support कर रहा है और China Taiwan issue में जो है वो Russia एक तरीके support की बात कर रहा है Russia को support कर रहा है China, Russia support कर रहा है China को, US support कर रहा है Ukraine को, ताकि Russia को counter किया जा सके, तो इन सबी की वज़े से जो problem है जो economy है, वो काफी ज़्यादा गट बढ़ा गई है और इसलिए economy page पर जो IMF की MD है उन्होंने warning दी है कि 2023 जो है, वो economic perspective से काफी tougher रहेगा क्योंकि US, China और EU जो है, वहाँ पर यह main economies है और इनमे slowing देखने को मिल रहा है चाइना में COVID की restricted policy की वज़े से, जो problem है जो manufacturing है, वो काफी ज़्यादा एक तरीके से effect हो रही है तो इन सबी को हमें क्या करना होगा, regulate करना होगा, जो भी issue है, उनके उपर focus करना होगा, तभी जाकर के economy based जो problems हैं, वो create नहीं होगी, नहीं तो पुरा world जो है, वो इससे effect में आएगा, तो ये आज का अमारा देहिंदू newspaper का discussion था, अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो please वीडियो को like कीजिए, share कीजिए और चैनल को subscribe कीजिए ओके, thank you